नमस्कार, मैं पुलक भट्टाचार्य, एडिशनल कमिश्नर नगर निगम। जैसा कि आपको विदित है कि वर्तमान में पूरा विश्व कोविड 19 के संक्रमण से गुजर रहा है। ऐसी स्थिति पे जब निर्वाचन होने जा रहे हैं तो हमको निर्वाचन में भी कोविड से संबंधित कुछ सावधानियाँ जर, रखनी ज़रूरी है। इस पर भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जो गाइडलाइंस जारी किए गए हैं उन गाइडलाइंस के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा। सर्वप्रथम जैसा कि आपको विदित है कि सोशल डिस्टेंसिंग रखा जाना सबसे ज़रूरी है और सोशल डिस्टेंसिंग के जो नियम है भारत सरकार के वो सारे नियम का पालन करना आवश्यक होगा। सेकंड जो है सभी व्यक्ति को पूरे चुनाव प्रक्रिया के दौरान जो भी व्यक्ति जुड़े हुए हैं उनको मास्क पहनना आवश्यक है। मास्क पहनने के बाद ही सारे कार्य करेंगे, चाहे वो नॉमिनेशन के दौरान हो, चाहे वो ट्रेनिंग के दौरान हो या फिर मतदान प्रक्रिया के दौरान हो, हर प्रक्रिया में हर व्यक्ति मास्क पहने रहेंगे और टू वे मास्किंग होगी। जो हमारे अधिकारी हैं वो भी मास्क पहनेंगे और जो उनके सामने चुनाव के से संबंधित कोई भी कार्य में आएंगे वो भी मास्क पहनेंगे। सेकंड है कि किसी भी कार्य में जहाँ पर भी चुनाव का कार्य हो रहा है उस कमरे के बाहर में तीन चार चीज़ें अनिवार्य होंगी। एक थर्मल स्क्रीनिंग का कार्य होगा। थर्मल स्क्रीनिंग से आशय टचलेस जो थर्मामीटर हैं वो वहाँ रखे जाएंगे, जिससे टेम्परेचर देखा जाएगा और अगर कोई भी व्यक्ति जिसका टेम्परेचर नॉर्मल से अधिक है उसको कमरे में प्रवेश करने के लिए नहीं दिया जाएगा। अगर बहुत ही ज़रूरी है, आवश्यकता है कि उनका कमरे कमरे में प्रवेश करना, तो वैसी स्थिति पे जो स्पेशल प्रिकॉशंस लिए जाने के संबंध में एक हेल्थ नोडल ऑफिसर बनाए जाएंगे, वो हेल्थ नोडल ऑफिसर इस पर निर्णय लेंगे। यहाँ यह ध्यान देना है कि अब एक नया पद है हेल्थ नोडल ऑफिसर निर्वाचन में, वो हेल्थ नोडल ऑफिसर की नियुक्ति की जानी है जो लगातार हर स्तर पर हेल्थ से संबंधित मॉनिटरिंग रखेंगे। सेकंड है कि सैनिटाइज़र, सोप और पानी की व्यवस्था हर केंद्र के बाहर होगी। सैनिटाइज़र की व्यवस्था होगी, साबुन, सैनिटाइज़र से भी ज़रूरी है कि लोग सैनिटाइज़र का प्रयोग करते हैं परंतु हाथ नहीं धोते हैं, तो जो भी कमरे में प्रवेश करें बाहर वॉश बेसिन लगाए जाएं ताकि वहाँ पर से हाथ धोकर ही कमरे के अंदर आएं। जो कमरे लिए जाते हैं, पुराने समय में छोटे कमरे लिए जाते जाते थे, अब कोशिश करना चाहिए कि आरओ को या जो कमरा लिया जाएगा वो कमरे बड़े-बड़े हॉल होने चाहिए ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सके, लोग दूर-दूर बैठ सकें, तो इसलिए बड़े हॉल का प्रयोग करना आवश्यक होगा।
वाहनों की संख्या जो पहले से तय की गई थी उसमें अब कमी की गई है, तो उसके बारे में मैं आपको अभी जानकारी दूंगा कि कितने वाहन आ सकते हैं, कितने व्यक्ति कक्ष में प्रवेश कर सकते हैं। तो भारत निर्वाचन आयोग द्वारा कोविड 19 के संक्रमण काल के दौरान समय समय पर और भी जो निर्देश दिए जा रहे हैं सबका पालन करना आवश्यक होगा। आइए हम नाम वापसी की संपूर्ण प्रक्रिया पर चर्चा करते हैं। विड्रॉल ऑफ कैंडिडेचर की ओर, जैसा कि अभी तक हमने स्क्रूटनी तक का पोर्शन देखा, स्क्रूटनी के बाद में list of validly nominated candidates जो फॉर्म फोर है उस पर लगा दी जाएगी। इसके बाद लोग अपना नॉमिनेशन पेपर वापस ले सकेंगे। नॉमिनेशन पेपर जब तक वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिडेट की लिस्ट नहीं बनेगी तब तक कोई अपना नॉमिनेशन पेपर वापस नहीं ले सकेगा। एक बार स्क्रूटनी की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, फिर कोई भी व्यक्ति नॉमिनेशन पेपर नाम वापस लेने की अंतिम तिथि तक अपना नाम वापस ले सकेगा। नाम वापस लेने की जो का फॉर्म फाइव हो, होगा होता है, कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स 1961 में फॉर्म फाइव है। फॉर्म फाइव में आवेदन करते हुए कोई भी प्रत्याशी अपना नाम वापस ले सकेंगे। अगर किसी अन्य फॉर्मेट में कोई व्यक्ति आवेदन देता है तो वैसी स्थिति पे वह एक्सेप्ट नहीं होगा। कमीशन ने यह स्पष्ट किया है कि नाम वापसी की अंतिम तिथि और स्क्रूटनी के तुरंत बाद, स्क्रूटनी के तुरंत बाद से लेकर नाम वापसी की अंतिम तिथि को तीन बजे तक के समय में कोई भी व्यक्ति अपना नाम वापस ले सकेगा। सामान्यतः हम ये जानते हैं कि नॉमिनेशन हम 11 से 3 बजे तक की समय सीमा में लेते हैं, परंतु जब जो नाम वापसी का कार्य होता है वो ऑफिस टाइम में, जैसा कि हमारे राज्य में साढ़े दस से साढ़े पाँच बजे तक का ऑफिस टाइम है, तो इस पूरे साढ़े दस से साढ़े पाँच बजे तक के टाइम में कभी भी कोई व्यक्ति अपना नॉमिनेशन पेपर वापस ले सकेगा। तो यहाँ पर यह ध्यान देना है कि आरओ या एआरओ को अब स्क्रूटनी के बाद नाम वापसी की अंतिम तिथि को अर्थात को तीन बजे तक के, जब आपका सिंबल अलॉटमेंट का काम शुरू होगा तब तक अपनी चेयर में जरूर बैठना है, ताकि कोई भी व्यक्ति अगर अपना नाम वापसी का आवेदन फॉर्म पाँच में जमा कराने आए तो उसको रिसीव किया जा सके। ये एक बार और ध्यान देना है कि एक बार जो नाम वापसी की जो अंतिम तिथि है उस तिथि के बाद कोई व्यक्ति नाम वापसी का आवेदन लेकर के आएंगे तो भी उनका नाम वापसी का आवेदन पत्र नहीं लिया जाएगा। मैंने दो बार बात आपसे कही कि स्क्रूटनी के पहले कोई व्यक्ति नाम वापस नहीं ले सकेंगे। सेकंड, नाम वापसी की जो अंतिम तिथि है उसके बाद कोई व्यक्ति नाम वापसी नहीं कर सकेंगे। अब हम इस पे विचार करें कि नाम वापसी का आवेदन कैसे दिया जा सकता है और तो कैसे दिया जा सकता है? फॉर्म पाँच में आवेदन होना चाहिए। न, यह लेकर के तीन व्यक्ति आ सकते हैं, या तो प्रत्याशी स्वयं आ सकते हैं, या उनके कोई प्रस्तावक आ सकते हैं, या उनके द्वारा अथराइज्ड कोई व्यक्ति आ सकता है। परंतु यह यहाँ ध्यान देने की बात है कि अगर प्रत्याशी आएँगे तो प्रत्याशी आकर के फॉर्म पाँच जमा कर सकते हैं, लेकिन प्रत्याशी के अलावा अगर उनके प्रस्तावक या उनके द्वारा अधिकृत कोई व्यक्ति आएँगे तो उनको एक अथॉरिटी लेटर लेकर के आना पड़ेगा और अथॉरिटी लेटर वो जब तक लेकर के नहीं आएँगे तब तक के नॉमिनेशन पेपर या वा, नाम वापसी का आवेदन पत्र फॉर्म पाँच जो है रिसीव नहीं किया जाएगा। यह भी ध्यान देने की बात है कि वर्किंग आवर में तीन बजे तक बिटवीन वर्किंग आवर वहाँ तक आवेदन लिया जा सकेगा। और हमको यहाँ पर एक सावधानी जो हम मूलतः सभी आरओ बरतते हैं वो ये ध्यान दे की बात है कि जब कोई व्यक्ति नाम वापस लेने आता है तो वैसी स्थिति पे वो प्रत्याशी के अलावा कोई व्यक्ति आता है तो ये ध्यान देना चाहिए कि उससे यह मांग लेना चाहिए कि आप अपने जो अपना नॉमिनेशन पेपर जब हमने जमा कराया था, आपने जमा कराया था, तो जो फॉर्म सिक्स पार्ट सिक्स आपको दिया गया था वो पार्ट सिक्स आप थोड़ा दिखा दीजिए ताकि ये पुष्टि हो जाए, कल को कोई ये नहीं कह सके कि मैंने नहीं भेजा था कि ये कैसे मेरा नाम वापस लिया गया, किसने मेरा नाम वापस लिया। प्रपोजर, कई बार इस तरह की घटनाएँ हो चुकी हैं कि प्रपोजर को आ, के द्वारा नाम वापस ले लिया गया है बगैर सूचना के। तो कृपया इस बारे में ध्यान देंगे कि काफ़ी सतर्कता बरतना है, किसी व्यक्ति का नॉमिनेशन पेपर गलत ढंग से आपके नाम वापसी का आवेदन पत्र गलत ढंग से आपके पास जमा न किया जाए। कब तक दिया जा सकता है तो मैं आपको ये बता चुका हूँ कि छुट्टी के दिन नहीं होगा, ऑफिस टाइम में ही होगा। अंतिम जो सिंबल अलॉटमेंट की जो तिथि है उसके तीन बजे तक का जो समय है वहाँ तक हो सकता है। जो समय सीमा के बाद अगर कोई आवेदन देते हैं तो वो एक्सेप्ट नहीं होगा। इसकी जो प्रक्रिया है ये सबसे पहले कोई भी व्यक्ति अपना आवेदन फॉर्म पाँच में प्रस्तुत करेगा। आप उनको उसके नीचे पा, पावती देंगे कि आपने उसे प्राप्त कर लिया है, ताकि इस बात की पुष्टि हो जाए कि उसने नॉमिनेशन नाम वापसी कर ली है। इसके बाद आप फॉर्म सिक्स में लिस्ट लगाएँगे प्रतिदिन कि कौन कौन से ऐसे प्रत्याशी हैं जिन्होंने अपना नाम वापस ले लिया है। नाम वापसी की अंतिम तिथि के बाद जब फॉर्म छः बन जाएगा, फिर फॉर्म छः में जितने लोगों के नाम आए हैं वो फॉर्म फोर में जितने लोगों के नाम थे आपके पास, फॉर्म फोर से फॉर्म सिक्स के जो नाम हैं उनको हटा दिए जाएँगे। इसके बाद आपको तैयार हो जाएगा लिस्ट ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स की सूची आपकी बन के तैयार हो जाएगी। आप फिर से मेरी बात सुनिएगा। आपने सबसे पहले फॉर्म चार में लिस्ट ऑफ वैलिडली नॉमिनेटेड कैंडिडेट्स बनाई हुई हैं। विधि मान्यता नाम निर्दिष्ट अभ्यर्थियों की सूची बनाई हुई है फॉर्म चार में। अब आप फॉर्म छः में सूची बनाएँगे नाम वापस लेने वाले अभ्यर्थियों की सूची। फॉर्म चार से आप उन नामों को हटा देंगे जिनके नाम फॉर्म छः में है, तो आपका फॉर्म सात तैयार हो जाएगा। फॉर्म सात होगा लिस्ट ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट, अर्थात जो चुनाव लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची है वो आपकी तैयार हो जाएगी। इसको आप हम अल्फ़ाबेटिकल पहले से ही तीन पार्ट में जमा हुआ है, सिर्फ नाम बीच से हट गए हैं, तो इसलिए इस, इस ये सूची तैयार करना है आपको। अब फॉर्म सेवन तैयार हो जाएगा। अब आप सिंबल अलॉटमेंट की ओर आगे बढ़ रहे हैं। फिर से ध्यान देंगे, जब आप लिस्ट ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट बनाएँगे तो वैसी स्थिति पे आपको तीन पार्ट करना है, तीनों पार्ट को अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जमाना है। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में मैंने जो आपको सारी बातें बताई हैं कि ऑनरिफिक मैटर्स हैं उसको अलग कर देंगे। अगर दो लोगों के नाम समान हैं तो वैसी स्थिति पे son of, daughter of, wife of लगाते हुए उनको उनके सही स्थान पर ले जाएँगे। अगर इससे भी बात नहीं बनती है, अर्थात किसी का नाम और उसके पिता का नाम दोनों सेम है, तो वैसी स्थिति पे उनके निवास स्थान, उनके, उनका व्यवसाय, इस आधार पर उनको पृथक किया जाएगा और इस तरह लिस्ट ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट बनाया जाएगा। देखिए, ये बहुत ध्यान देने की बात है कि सामान्यतः हम आ, किसी भी व्यक्ति का नाम list of validly nominated candidates में, में या लिस्ट ऑफ कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स में वही लिखेंगे जो उनके द्वारा नॉमिनेशन पेपर में लिखा गया है, क्योंकि यही नाम अंततः ईवीएम मशीन में लगाया जाएगा। ईवीएम मशीन में जो बैलेट पेपर बनता है वो फॉर्म सेवन ए ही होता है, सिर्फ उसमें नोटा और जोड़ा जाता है। तो इसलिए जब हम कंटेस्टिंग कैंडिडेट की सूची बनाएँगे तो वही नाम का प्रयोग करेंगे जो नॉमिनेशन पेपर में लिखा गया है। परंतु यहाँ पर प्रत्याशी के पास में यह अपॉर्चुनिटी है कि वह आपको इस बात का की जानकारी दे कि उसके नाम, उसका नाम नॉमिनेशन पेपर में गलत लिखा है वह, या फिर वह अपना नाम कुछ और लिखवाना चाहता है। ऐसी स्थिति पे उसको आपको लिखित में आवेदन देना पड़ेगा कि मैं अपना नाम इस कारण से अब यह लिखना चाहता हूँ, और यहाँ पर आपका निर्णय अंतिम होगा कि आप उसके एप्लीकेशन को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते हैं। क्योंकि अगर किसी ने नॉमिनेशन पेपर में ही यह क्लियर कट लिख दिया है कि उसके ब्रैकेट में वह अपने नाम के आगे कोई निक नेम लिखना चाहता है तो वैसी स्थिति में तो कोई दिक्कत नहीं है, परंतु कोई आदमी अगर अपना पूरा नाम ही बदलना चाहता है तो वैसी स्थिति पे उसको इस उस वहाँ पर आपको ऑर्डर करना पड़ेगा, तभी उसका नाम चेंज हो सकेगा। जो कई व्यक्ति जिस नाम से चर्चित होते हैं उस नाम को जोड़ना चाहते हैं। यहाँ पर यह ध्यान देने की बात है कि अगर कोई व्यक्ति उसको ब्रैकेट में लिखना चाहता है तो कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन अगर कोई व्यक्ति पूरा अपना नाम ही बदल देना चाहता है तो वैसी स्थिति पे आपको अपना निर्णय लेना पड़ेगा। और ये सामान्यतः इस पर कोई विशेष समस्या नहीं आती है, कोई व्यक्ति कुछ नहीं लिखना चाहता है, परंतु अगर ऐसी कोई समस्या खड़ी हो जाए कि कोई जो प्रत्याशी चुनाव में लड़ रहा है वह व्यक्ति अपने नाम के स्थान पे किसी दूसरे का नाम दे के आपका आप, आपके पास जो वैलिडली कंटेस्टिंग कैंडिडेट्स की लिस्ट में नाम जुड़वाना चाहता है तो वैसी स्थिति पे आप उनके आवेदन को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। इसलिए कृपया यहाँ पर सतर्कता बरतेंगे। शुरू से उनसे जब आप नॉमिनेशन लेंगे तब से उनसे पूछ लेंगे कि आप आ, जो बैलेट पेपर बनेगा उस बैलेट पेपर में अपना क्या नाम लिखवाना चाहते हैं, तो ऐसी स्थिति पे आपको किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी। आपको जो आपके द्वारा सेवन ए बनाया गया है उसको नोटिस बोर्ड में लगाना है और ये यही सेवन ए जो है बन करके पोलिंग स्टेशन में चुनाव के दिन भी लगेगा। इसलिए सेवन ए आपकी जो अब तक हमने ट्रेनिंग का पूरा सार, पूरी सारी बातें बताई वो अंततः सेवन ए बनाने के लिए ही बनाई बताई गई हैं, तो इसलिए कृपया सेवन ए बनाते समय पूरी सतर्कता बरतेंगे। अल्फ़ाबेटिकल सही लिखा गया है कि नहीं, जिस कैंडिडेट को जिस सेक्शन में लिखना था उस सेक्शन में लिखा गया है कि नहीं, यहाँ ये ध्यान देंगे। हम अभी तक तीन पार्ट में उनको अलग अलग तोड़ रहे थे, पर जब हम पूरी तरह सेवन ए बना लेंगे तो पार्ट की हेडिंग नहीं रहेगी। हेडिंग से मेरा आशय है कि हम तीन हिस्से में ऊपर हमने राष्ट्रीय दल रखा है, बीच में सेकंड पार्ट में हमने रजिस्टर्ड अनरिकॉग्नाइज पार्टी रखा है और नीचे निर्दलीय रखा है। परंतु जब हम सेवन ए बनाएंगे तो ये जो शीर्ष हैं, जो हेडिंग्स हैं, इनका उल्लेख नहीं किया जाएगा, सिर्फ क्रमांक उल्लेख बढ़ता जाएगा और ये बढ़ते क्रम में होगा, एक दो तीन चार पाँच छः। अगर पहले एक दो दो सिर्फ राष्ट्रीय दल हैं तो एक और दो रहेगा, उसके बाद अनरिकॉग्नाइज पार्टी तीन है तो तीन चार पाँच रहेगा उसका क्रम, फिर से एक दो नहीं होगा। उसके बाद अगर निर्दलीय चार हैं तो छः सात आठ नौ, इस तरह से क्रम बढ़ते क्रम में होगा और अंतिम क्रम में नोटा आएगा।